श्री गनेशा ये नमाहा, ये राशी फल चंदरा राशी पर आधारित है, चंदरमा मन के कारक है, हमारे मन पर जो भी उतार चड़ाव आते हैं, वो चंदरमा की स्थिती लेकर आती है, और इस वजे से चंदरमा की पोजिशन हमारे रोज के जीवन को बहुत जादा प्रभाव स्थान में यानि आपकी राशी में ही रहेंगे जी हाँ चंद्रमा की ये पोजिशन आपके लिए काफी अच्छी रहेगी इसका मतलब ये दिन आपके लिए बहुत ही बढ़िया जाने वाला है इस समय में आपकी हर इच्छा हर मनोकामना पूरी हो सकती है सुबे से ही आप उत जिन आपको कोई बड़ी खुशकबरी भी मिल सकती है जी हाँ कुछ ऐसी खुशकबरी मिल सकती है जिसकी आप या तो वेट करेते या तो आपने उसके बारे में सोचा भी नहीं था इस समय में आपको पारिवारिक सुक मेलेगा परिवार में भी कोई बड़ी खुशी इस सम प्राप्थ सकता है इस वक्त आपकी डेली की example में बड़ोतरी होगी जो लोग डेली में कमा रहे है जिनका income डेली में दिखाई दिता है उन लोगों के लिए ये समय बहुती बढ़या रहने वाला है और अगर आप partnership में business करते हैं तो business partnership से भी आपको बड़ी आलाब होगा इस समय में आपकी married life मदूर रहेगी घर परिवार में प्यार और शांती का माहूल रहेगा परिवार के साथ घूमने फिरने के लिए खुशिया मनाने के लिए ये समय काफी अच्छा रहेगा आपके partner से परिवार से आपको पूरा सहयोग इस समय में मिल रहा है ये समय यात्राय करने के लिए भी बेहतरीन है जी हाँ दोस्तो अगर यात्राय करनी है तो आप जरूर कर सकते हैं क्यूकि इस समय में यात्राय आपके लिए लाबकारी रहेगी बिजनेस के लिए अगर आप यात्रा करते हैं या आपके प्रोपेशन के लिए आपको कही जाना पड़ता है तो आपके लिए समय शुब है यात्राय आपके लाबकारी रहेगी दोस्तो लव लाइफ में इस समय में रोमेंटिक माहोल रहेगा लव लाइप के लिए दिन काप ही अच्छा है अगर भविश्य के निरने लेना चाहते हो या आपने प्यार का इजहार करना चाहते हो तो समय आपके लिए अनुकुल है सफलता मिल सकती है इस समय में आपके पेंडिंग काम पूरे होंगे काम करने की आपकी जो गती है वो बढ नहीं हो सकता, खरीददारी करने के लिए समय अनुकूल रहेगा, तो इस समय आप शॉपिंग कर सकते हैं, कोई बड़ी चीज खरीदना चाहते हैं, तो वो भी खरीद सकते हैं, शॉपिंग करने के लिए ये समय बहुत बढ़िया है, दोस्तो ये समय स्टूडन्स के लिए भी काफी शुबसावी दोगा पड़ाय में कॉंसेंट्रेट कर पाओगे इस समय में चंद्रमा की क्रिपा आपको मिल रही है चंद्रमा आपको एका ग्रता दे रहे है जिस वज़े से आप कम समय में ज्यादा विद्धा ग्रहन कर सकोगे इस समय में आप जैसे चाहोगे वैसे रि लोगों के बीच रह सकते हैं, इस लक्त आप अपनी personality पर ज्यादा ध्यान दोगे, आपका शोक इस समय में आपकी personality में नजर आएगा, आप से लोग आकरशीत हो सकते हैं, आपकी बोली में मिठास रहेगी, स्वभाव में गंबिरता रहेगी, इस समय में आप लोगों को जोड इस दिन आपका स्वास्ते भी अच्छा रहेगा, आप एनर्जेटिक रहोगे, स्वश्ट और मस्त रहोगे, उत्साह और जोस्से भरपूर रहोगे, इस दिन का पूरा लाब उठाए, इस दिन आप के लिए orange रंग का इस्तेमाल करना अच्छा रहेगा, और lucky नंबर रहेग बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशीपल परिणाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशीपल को एक मार्ग दर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा दोस्तो सभी राशी के लोगों के लिए जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ जरूरी बाते वीडियो में आगे बताई गई है तो वीडियो आगे जरूर देखे नमस्कार दोस्तों व्यक्ति को बिलकुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है दरसल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीजे होती है जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है हमारे जीवन को प्रभावित करती है और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती वह च चीजे हमारे चारों तरफ एक अजीब सा घेरा बना कर रखती है परन्तु हम उसको नहीं देख पाते इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारत्मक्ता फैलती है जिसकी वज़े से हमें नुकसान उठाना पड़ता है जिसकी वज़े से हमें भारी नुकसान उठ पड़ता है हम पूरी तरे से कंगाल हो सकते हैं हम सोचते हैं हमारे जीवन में हमारी ग्रोथ नहीं हो रही है लेकिन हम इन चीजों पर ध्यान नहीं देते तो दोस्तों इन चीजों पर ध्यान देना जरूरी है और वो चीजे अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ अगर आप कही बाहर से आते हैं और अपने जूते चपल इधर उधर कही भी उतार देते हैं तो ये अशुब होता है क्योंकि इधर उधर जूते चपल उतारने की आदत की वज़े से आपको अपने जीवन में आगे बढ़ने में रुकावटे उत्पन होती है इससे उन्नती में बाधा आती है इसलिए आप अपने जूते चपलों को उनकी जगय पर ठीक प्रकार से रखे दोस्तों काफी लोगों को इस तरह की आदत होती है कही से भी बाहर से आते है कही भी जूते चपल फेक देते है कही पर भी उतार देते है कुछ कुछ लोग तो घर के entry के main door के सामने ही जूते चपल डायरेक्ली उतार देते हैं ये तो बहुत ही गलत है साथ ही कुछ लोग जूते चपल उल्टे रख देते हैं उस पर ध्यान नहीं देते लेकिन इन चीजों पर ध्यान देना बहुत जरूरी होता है और जूते चपल हमारे जीवन को बहुत ज्यादा प्रभावित करते है दोस्तों ध्यान रखे जूते चपल हमेशा साप सूत्रे रखे और उनको उनकी जगए पर रखे उनके लिए एक स्थान बनाए उस स्थान पर रखे अगर कोई व्यवस्ता उनके लिए की है तो बहुत ही अच्छी बात है वहाँ पर उने रखे साप सुत्रा रखे जूते चैप्पलों को उनकी जगय पर कुछ इस तरह से रखे क्यों देखने में भी अच्छी लगे अगर वो चीजे देखने में अच्छी लग रही है तो फिर उनसे निगेटिव एनरजी उत्पन होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं रहेगी तो दोस्तो इस बात का ध्यान जरूर रखे साथ ही दोस्तो एक और बात है जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है हमारे घर के चट के उपर जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के चट के उपर रख देते हैं ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के चट के उपर कबार जमा दिखता है जी हाँ जो चीजे हमें लगता है आगे जाके हमारे काम में आ सकती है वो हम घर के उपर रख देते हैं लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा निगेटिव एफेक्ट डालती है इसलिए हमारे घर के उपर का जो भी एरिया है वो प इतना पा सकते हैं उतना नहीं पा सकेंगे क्योंकि ये चीज़े हमें कही ना कही हमारे जीवन में पीछे रखेगी इस वज़े से घर के चछत को पूरी तरे से साप सुत्रा रखें क्लीन रखें साथ ही दोस्तों हम हमेशा देखते हैं घर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही जिन अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है जी हाँ सीडियों के नीचे कूडा कच्रा कबार अगर हम जमा करके रखते हैं कोई भी सामान रखते हैं तो उस वज़े से मालक्ष्मी हम पर पसंद नहीं होती मालक्ष्मी हमारे घर में आने की संभावना बहुत ज्यादा कम हो जाती है तो दोस्तों इन चीजों पर ध्यान रखे हमारे घर की सीडिया होती है उनकी नीची की जगा हमेशा साप सुत्री रखे क्लीन रखे साथ ही दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मोजूद है जिसका आपको काम नहीं है जैसे टूटे फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घड़ी, जाडू, गमला इत्यादी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंथी बाहर निकाल दीजिए वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है आपको ये चीजे कंगाल बना सकती है तो घर में ऐसी चीजों का मोजुद होना शुब नहीं माना गया है इससे धनकी देवी माता लक्षमी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है व्यक्ति के मन में चिड़ चिड़ा हट होती है और चोटी-चोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है आप जो भी कार्य कर उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मौजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीजे कूडा कचिरा नहीं रखना है दोस्तों एक और खास बात है हमारे घर में मकडी का अगर जाल में बदल सकते हैं क्योंकि मकडी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है और अगर आपके घर में मकडी का जाला है तो इससे घर में नकारत्मक उर्जा का प्रभाव अधिक बनता है और वास्तु शास्त्र के अनुसार इससे सकारत्मक उर्जा का नाश होना शुरू हो जाता है और घर में नकारत्मक उर्जा बहुत ज्यादा बढ़ जाती है इसलिए आप अपने घर को हमेशा साप सूत्रा रखे कम से गम एक महिने में अपने घर के हर कोने की साप सपाई जरूर करे जी हाँ वैसे तो एक हपते में साप सपाई करनी ही चाहिए लेकिन ना हो सके तो एक महिने में तो आपको घर पूरी तरे से साप करना चाहिए और मकडी के जालों को खास करके अपने घर में बिलकुल भी पना ना दे दोस्तो मुख्य द्वार भी हमेशा साब सुत्रा रखे मुख्य द्वार को हमेशा सजाया जाता है क्योंकि मुख्य द्वार से ही हमारे घर में लक्षमी का प्रवेश होता है तो मुख्य द्वार को साब सुत्रा रखे और सजा कर रखे तो बहुत अच्छा रहेगा इससे मानसीक रोग और घर की परिशानिया दूर हो जाएगी धन की कोई कमी नहीं रहेगी और इसके साथ साथ आएके नए स्त्रोथ भी खुलने लगेंगे इसी के साथ और कुछ चीजे है जैसे टूटी फूटी जो भगवान की मुर्तिया होती है वो हमारे घर में नहीं रखनी चाहिए साथ ही जो भगवान के पुराने फोटो है जो जमा करके रखे हुए होते है तो दोस्तो वो चीजे नहीं रखनी चाहिए जो भगवान के फोटो या भगवान की मुर्तिया जो घर के मंदिर में है बस वहां तक सिमीत है अगर आपके घर के शोकेस में भी वो मुर्थिया रखी है कुछ फोटो रखे थे उन्हें भी साफ करते रहना चाहिए जिन चीजों को हम मेंटेन नहीं कर पाते साफ नहीं रख पाते उन चीजों को घर से हटा देना ही आपके लिए अच्छा रहेगा साथ ही दोस्तो कुछ तस्वीरे है जैसे डूपते नाव की तस्वीर या फिर जगडे की तस्वीर या फिर कुछ ऐसी तस्वीरे होती है जो देखते ही हमें समझ में आ जाता है कि ये तस्वीर negativity दर्शा रही है इस तरह की तस्वीर भी आपको आपके घर में नहीं रखनी है जी हाँ इस तरह की तस्वीर लगाने से भी हमारे जीवन में उसी तरह के घटना है घटित होना शुरू हो जाता है हर एक चीज हमारे घर की हम पर प्रभाव डाल रही है तो इन चीजों को ध्यान में आपको रखना होगा तो दोस्तो कुछ ऐसे चोटे मोटे बदलाव करके हम हमारे जीवन में खुशिया ला सकते है तरक्की ला सकते है, धन ला सकते है लक्षमी जी का प्रवेश हमारे घर में हो सकता है तो इन चीजों को जरूर आजमाए इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करें धन्यवाद